हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एड्मिराज जीएस क्लासेस में दोस्तों आज की वीडियो में हम अंतराश्टिय संगठनों के बारे में बात करेंगे कब उनकी स्थापना होई उनके मुख्याल है कहा है इसके बारे हम बात करेंगे दोस्तों इसकी PDF आपको ह हम बात करें तो बर्ड वेंक 20 बैंक के वारे में जान लेते हैं दोस्तों तो विश्बैंक की इस्थापना आपकी हुई थी जुलाई 1900 imp में ठीक है दोस्तों वहीं इसकी मुख्याल रका हैं तो मुख्याल वॉसिंग्टन डीसी में है यानि कि अमेरिका के अंतर इसका मुख्याल है और कहां पर वॉसिंग्टन डीसी में इसके अलावा हम देखें यूनेसको यूनेसको यानि कि सहयोगतराश सैक्षिक बैग्यानिक एवम सांस्किर्टिक संगठन इसके बारे में दोस्तों इसकी कब होई? 4 नवंबर 1946 को, निकी UNESCO की इसका जो मुख्याल Commercial है पैरिस में, तो UNESCO का मुख्याल है जब पूछा जाएगा तो आप बताएंगे पैरिस और पैरिस दोस्तों आप जानते हैं कहां है? फ्रांस में, इसके बाद हम देखते हैं, IMF, बहुत बार आपने नाम सुन होगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानि अंतराष्टी मुद्रा कोश इसकी स्थापना दोस्तों हुई 27 दिसंबर 1945 ठीक है और वहीं इसका मुख्याला भी वॉसिंग्टन डी-सी देखिए विस बैंक का मुख्याला भी वॉसिंग्टन डी-सी में था और इसका आई-एम- पर्टिक्लर और्गनाइजेशन को उठाएंगे और इसके बारे में डेटेल से समझेंगे इसमें आपके बल समझ लीजी कि इनकी स्थापनों मुख्या लेकाएं क्योंकि यह एक्जाम पॉइंट पूर्वी एसियाई राश्ट्रों का संग है दोस्तों और इसकी स्थापना कब होई थी आठ अगस्त 1967 में ठीक है दोस्तों इसके बाद मुख्याले इसका कहां है तो इसका मुख्याले है जकार्ता और यह जकार्ता कहां इंडोनेसिया में ठीक है इसके बाद देखते हैं सार्क दक्षिण ACI छेत्रिय सयोग संगठन इसकी स्थापना 1985 में हुई थी महीं इसका मुख्याले कहां है काठ मांडू में दोस्तों बहुत ध्यान से इनको देखिएगा रिपीट करकर के इनको देखने का प्रयास किजिए ताकि आपको बहुत अच्छे से याद रह जाए चीज इसका अपना दोस्तों कब हुई थी नाइंटीन सिक्स्टी बन में हुई थी और इसका मुख्याले कहां है सेंट्रल जकार्ता और यह भी इंडोनेसिया में तो यह दोनों आप याद रखीगा कि आसियान का अगर मुख्याले आप से पूछा जाए तो बो भी आपका इंडो दोस्तों यूरेपीज संग जो है आपका उसकी स्थापना कब हुई थी एक नंबर 1993 और वहीं इसका मुख्याले कहां है ब्रजेल में यानि कि बेल्जियम के अंतर का ब्रजेल में इसका मुख्याले है दोस्तों इसके बाद देखते हैं आई सी सी इंटरनेशनल क्रिकेट और आप जानते हैं संयोकतारब अमीरात में दुबवई में इसका मुख्याला है दोस्तों वहीं बात करें ओपेक देशों की तो इसमें है पेट्रोल निर्यातक देशों का संगठन है यह ओप और इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1960 में और इसका मुख्याले आपका कहा ह का है बिया ना में तो पेक का मुख्याले कहा है बिया ना में और दोस्तों नेक्ष्ट बात करेंगे यूए नो के बारे में संयुक्तराश संग बहुत बार एक्जामों में दोस्तों यह पूछा गया है United तो इसके बारे में हम देखते हैं इसकी स्थापना कब हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को बहुत इंपोटेंट दोस्तों 24 इसकी स्थापना कब हुई थी एक जनवरी 1995 को और इसका मुख्याले कहा है दोस्तों जेनेवा में और जेनेवा का स्विजर लेंड के अंदर ठीक है दोस्तों इसके बाद डबलू हो वर्ल्ड हेल्थ ऑगनाईजेशन विस्प स्वास्त संगठन इसकी स्थापना कब हुई थी साथ अपरैल 1948 को ठीक है दोस्तों और वहीं इसका मुख्याले कहा है आपका जेनेवा में तो देखिए यहाँ पर डबलू टियो और डबलू एचो दोनों का मुख्याले दोस्तों कहा है जेनेवा में यानि कि स्विजर लेंड में दोनों के मुख्याले जेनेवा में है दोस आपका ICG, International Court of Justice, यानि अंतराष्टी नियायले, आपने बहुत बार इसका नाम सुना होगा, इसकी स्थापना हुई थी 3 अपरेल 1946 में, और इसका मुख्याले है हेग में, ठीक है दोस्तों, यानि कि नीदर लेंड में, हेग में इसका मुख्याले है, इसके बाद बात करते हैं WMO, World Meteorological Organization, बिस मौसम विज्ञान संगठन, इसकी स्थापना कब हुई थी, 23 मार्च 1950 को, वहीं इसका मुख्याले है, जो है जेनेवा में, स्विजर लेंड में, जेनेवा में इसका मुख्याले है, दोस्तों, जेनेवा के बारे में आप कई बार ये नाम आ चुका है, तो WMO आपका हो गया, यानि कि World Meteorological Organization भी यहीं है, बाकि आपका WTO, World Trade Organization भी यहीं है, और WHO तो ये आप इनको connect करके याद रखने का प्रयास कीजेगा, इसके बाद बात करते हैं, IAEA, International Atomic Energy Agency, यानि अंतराष्टी परमाडू उर्जा अभीकरण, इसकी स्थापना दोस्तों कब हु थी, 29 जुलाई, 1957 में, और वहीं इसका मुख्याले कहां है, बिये ना में है, आस्ट्रिया, दोस्तों इस बिये ना का भी देखें, नाम दो बार आ चुका है, आपका, यहां पर इसके बारे में आ गया, वहीं इसके अलावा हम देखें, देखें, पीछे आपको दिख रहा ह होगा, यह ओपेक का भी यहां पर मुख्याले था, तो आप यह कनेक्ट करने का प्रयास कीजेगा, इसके बाद लास्ट आप करे जाता है, नाटो, नौट अट्लांटिक ट्रीटी और्गनाइजेशन, उत्तर अट्लांटिक संधी संगठन, इसकी स्थापना कभी थी, 4 अप दिख रहा होगा, यूरोपीन यूनियन यानि की यूरेपी संग का मुख्याले भी यहीं पर है, तो दोस्तों इस तरह से हमने सारे संगठनों की स्थापना, उनके मुख्याले के बारे में बात कर ली, इसके बाद जो नेक्स्ट आपकी वीडियो आएंगी, उसमें हम हिंद, जय भारत!